Hello friends, welcome to hacker team YouTube channel. दोस्तों आज का वीडियो काफ़ी ज़्यादा मज़ेदार वीडियो होने वाला है, क्योंकि दोस्तों आप सभी लोग जानते होंगे कि केमिस्ट्री में बहुत सारे ऐसे केमिकल है जिसकी मदद से हम बिना माचिस के आग लगा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, कई सारे ऐसे केमिकल्स होते हैं जिनको आपस में अगर मिला दिया जाए तो exothermic reaction के बदले में हमें ऐसे ही इसमें आग लग जाती है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम कुछ ऐसा ही experiment करके आप लोगों को दिखाने वाले हैं। तो दोस्तों आप लोगों को एजुकेशन पर्पज़ के लिए देख लेना है, लेकिन खुद से ट्राई करने की कोशिश बिल्कुल नहीं करनी है। तो दोस्तों यहाँ पर हमने एक सिरिंज रखा है और दोस्तों आज हम थोड़ा केमिकल बेस्ड experiment करने वाले हैं। तो यहाँ पर हमें दो केमिकल की ज़रूरत पड़ने वाली है। दोस्तों फर्स्ट वाला है potassium permagnet. जी हाँ दोस्तों, हमारे पास है potassium permagnet, ये है potassium permagnet. और इसके साथ साथ दोस्तों हमें एक और केमिकल की ज़रूरत पड़ेगी और वो है हमारी बाइक के ब्रेक के अंदर जो ब्रेक फ्लूइड आता है, हमें इस ब्रेक ऑयल हम इसको कहते हैं, उसकी ज़रूरत पड़ने वाली है। तो यहाँ पर है ब्रेक फ्लूइड। इन दोनों केमिकल को अगर हम एक साथ मिला देते हैं तो हमें बाहर से कोई भी आग लगाने की ज़रूरत बिल्कुल नहीं पड़ती है। अगर इन दोनों को एक साथ मिला दिया जाए तो उनमें ऑटोमेटिकली आग लग जाती है। तो दोस्तों आज हम वही देखने वाले हैं कि क्या होगा इस दोनों को अगर मिला दिया जाए। तो दोस्तों यहाँ पर है potassium permagnet और यहाँ पर है ब्रेक फ्लूइड। इन सभी चीज़ों को हटा देते हैं और आपको ऐसा कुछ भी ट्राई करने की कोशिश बिल्कुल नहीं करनी है। हम सब इसको सिक्योरिटी के साथ में करते हैं आप लोगों को दिखाने के लिए और सिखाने के लिए। तो दोस्तों सबसे पहले वीडियो शुरू करने के पहले सेफ्टी को ध्यान में रखते हुए अब यहाँ पर है potassium permagnet, यह कुछ इस तरीके का दिखता है और इसको हम यहाँ पर निकाल लेते हैं। पहले बिल्कुल थोड़े से अमाउंट में हम इसको ट्राई करके देखेंगे। तो बिल्कुल थोड़ा सा मैंने यहाँ पर potassium permagnet निकाल लिया है। अब इसको थोड़ा सा मिला लेते हैं और फिर अब यहाँ पर है ब्रेक फ्लूइड। और दोस्तों कहा जाता है कि इन दोनों को आपस में कभी भी मिक्स नहीं करना चाहिए, लेकिन हम आज के इस वीडियो में आप लोगों को दिखाने के लिए इन दोनों को मिक्स करने वाले हैं। तो दोस्तों आप लोगों को क्या करना है, सभी लोगों को पता ही होगा, वीडियो को Like करना है और चैनल को Subscribe करना है ऐसे ही मस्त मस्त experiment आगे देखने के लिए। तो दोस्तों अब यहाँ पर है ब्रेक फ्लूइड और इसको यहाँ पर रखते हैं और इसमें थोड़ा सा निकाल लेते हैं, इतना काफ़ी है। किस तरीके का दिखता है आप देख सकते हैं। और अब इन दोनों को मिला देना है और फिर देखना है रिएक्शन। सभी चीज़ों को साइड कर देते हैं। और दोस्तों यहाँ पर है potassium permagnet और इसके ऊपर अब हमें डालना है ब्रेक फ्लूइड। मैं जल्दी से डाल देता हूँ और अब देखना कमाल। देखा दोस्तों, इनमें हमें कोई भी बाहर से आग लगाने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं पड़ती है, उनमें वैसे के वैसे आग लग जाती है।
हमने यहाँ पर कोई भी माचिस का इस्तेमाल नहीं किया है, सिर्फ दो केमिकल को मिलाया और इसमें हुआ exothermic reaction. Exothermic reaction के अंदर गर्मी पैदा होती है, तो इसकी वजह से इन दोनों में आग लग चुकी है और आग काफ़ी अच्छे तरीके से जल रही है। आप देख सकते हैं ये थोड़ा सा खतरनाक है, लेकिन आप इसे ध्यान से कर सकते हैं। अगर आप कोई ऐसी जगह पे है जहाँ पर आपको माचिस जंगल वगैरह में आप कैंपिंग कर रहे हैं और वहाँ पर माचिस आपकी ख़राब हो जाती है और इन दोनों केमिकल को आप साथ में रखते हैं तो इसकी मदद से आप आग जलाकर खाना वगैरह पका सकते हैं। तो दोस्तों अब इसके साथ हम एक और experiment करने वाले हैं। दोस्तों ये जो potassium permagnet होता है वो एक स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजर होता है, तो इसके अंदर हमें एक स्ट्रॉन्ग फ्यूल डालना होगा। तो फ्यूल के रूप में हम इसके अंदर डालेंगे चीनी। और दोस्तों आप सभी लोगों को पता होगा कि चीनी एक अच्छा फ्यूल होती है और इसके साथ साथ हम इसमें मिला देंगे potassium permagnet को, तो फ्यूल और ऑक्सीडाइजर का अच्छा मिश्रण हो जाएगा, तो उनमें भी आग लगाई जा सकती है। तो फटाफट से potassium permagnet और चीनी को मिलाकर देखते हैं कि इनमें कैसी आग निकलती है। दोस्तों पहले वाले experiment में आपने देखा कि बिना माचिस के केमिकल की मदद से किस तरीके से आग लगाई जाती है। तो वीडियो को फटाफट Like करना। चलिए बढ़ते हैं वीडियो में आगे। तो दोस्तों पहले experiment में हमने ये देखा कि अगर potassium permagnet के अंदर ब्रेक फ्लूइड को मिला देते हैं तो उनमें ऑटोमेटिकली आग लग जाती है। उनके साथ साथ एक चीज़ होती है और ग्लिसरीन। ग्लिसरीन जो आता है वो भी एक आम चीज़ है, उसको भी अगर हम potassium permagnet के अंदर मिला देते हैं तो उनमें भी ऑटोमेटिकली आग लग जाती है। दोस्तों अब हम करने वाले हैं दूसरा experiment. उनमें हम potassium permagnet के अंदर चीनी का पाउडर मिला देंगे। चीनी एक फ्यूल होता है और फिर इसको देखते हैं कि इनमें आग लगती है या फिर नहीं। तो दोस्तों इनमें है चीनी का पाउडर और यहाँ पर है potassium permagnet. तो इनको फिर से निकाल लेते हैं थोड़ा सा और फिर देखते हैं इनमें चीनी को मिलाकर। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने निकाल लिया है थोड़ा सा potassium permagnet और अब इसके अंदर डालते हैं थोड़ी सी चीनी। ये दोस्तों चीनी का पाउडर है, यह कोई और केमिकल बिल्कुल नहीं। अब अगर हम इन दोनों को मिलाकर और फिर बहुत अच्छे से रगड़ते हैं तो इनमें भी ऑटोमेटिकली आग लग जाती है। तो चलिए इसको करके देखते हैं। अब हमें इसको अच्छे तरीके से मिला लेना है। दोस्तों ये जो हमारा फ्यूल तैयार हुआ है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग फ्यूल तैयार हो चुका है। उनमें फ्यूल के रूप में चीनी डाल दिया और ऑक्सीडाइजर के रूप में हमने potassium permagnet को डाल दिया है। अगर हम इन दोनों ये जो मिश्रण है उसको जोर से अगर रगड़ते हैं तो उनमें ऑटोमेटिकली आग लग जाती है, लेकिन यहाँ पर हम रगड़ नहीं सकते क्योंकि यह थोड़ा सा वीक है। तो यहाँ पर हम इसको बाहर से थोड़ी सी आग दे देते हैं और देखते हैं कि इसका कैसा रिएक्शन होता है।
बिल्कुल कोयले की तरह रेड हॉट हो चुका है। देखा दोस्तों इनमें किस तरीके से आग निकलती है। तो दोस्तों ये था केमिस्ट्री का experiment छोटा सा। I hope कि आप लोगों को पसंद आया होगा और यह सीखने को मिला होगा कि बिना माचिस की मदद से भी इसमें केमिकल में आग लगाई जा सकती है कुछ रिएक्शन करवा के। तो दोस्तों सभी लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को Like करना बिल्कुल नहीं भूलना है। चैनल को इसी तरीके के मज़ेदार वीडियो को देखने के लिए Subscribe करके बेल आइकन पर प्रेस कर देना है। हम मिलते हैं आपको इसकी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।